Hello everyone, welcome back to NG fun learning. आज मैं बात करने वाली हूँ हिंदी के बाराखड़ी को इंग्लिश में कैसे लिखते हैं। तो इससे पहले मैं स्वर और व्यंजन को इंग्लिश में कैसे लिखते हैं वो बता चुकी हूँ, उसके वीडियोस की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, वो भी आप ज़रूर देखें। और आज में हम बात करेंगे बाराखड़ी को यानी क का की की को इंग्लिश में कैसे लिखते हैं। ये जान लेने के बाद आपके लिए हिंदी से इंग्लिश में चीज़ों को लिखना, जैसे किसी का एड्रेस लिखना, नाम लिखना या कोई स्टोरी रीड करना, कोई मैसेज सेंड करना, रीड करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इन वीडियोस को बहुत ही अच्छे से फॉलो करिए। आई होप आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं बाराखड़ी in english. तो के ए से क, के डबल ए से का, के आई से की और के डबल ई से की, के यू से कू, के ओ ओ से कू, के ई से के, के ए आई से कै, के ओ से को, के ए यू से कौ, के ए एन से कन, के ए एच से कह। तो इस तरह से आप इन चीज़ों को माइंड में सेट कर लीजिए, बच्चे को सेट करवा दीजिए। के ए से क, के डबल ए से का, के आई से की, के डबल ई से की, के यू से कू, के डबल ओ से कू, के ई से के, के ए आई से कै, के ओ से को, के ए यू से कौ, के एन से कन, के ए एच से कह। ये हो गए क ख क क का की। अब इसी तरह से ख का भी, ख के लिए, ख के लिए होता है के एच ए से ख, तो खा के लिए के एच ए ए से खा, के एच आई से खी, के एच डबल ई से खी, के एच यू से खू, के एच डबल ओ से खू, के एच ई से खे, के एच ए आई से खै, के एच ओ खो, के एच ए यू खौ, के एच ए एन खन, के एच ए एच खह, इस तरह से। तो इसी तरह से और बाकी के बाराखड़ी भी बनाए जा सकते हैं, जैसे जी ए से ग, जी ए ए से गा, जी आई से गी, जे डबल ई से गी एंड सो ऑन। तो इसकी खूब सारी प्रैक्टिस करिए, इसके बाद बहुत अच्छे से आप लिख पाओगे, रीड कर पाओगे। तो that's all friends, I hope ये छोटी सी वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। यूजफुल लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye, see you.